फाइनली samsung ने अपने बजट लेवल और एंट्री लेवल कैटेगरी में फिर से एंट्री की है। इस कैटेगरी में samsung ने अपने M series नाम की नई सीरीज india में चालू की है, जिसमें आपको Samsung Galaxy M10 और Samsung Galaxy M20 ऐसे कुछ मॉडल आपको देखने को मिलते हैं। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Samsung Galaxy M10 के बारे में और इसकी प्राइस और इसकी स्पेसिफिकेशन क्या है। तो दोस्तों देर किस बात की, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं, क्योंकि जब मैं ऐसी इंटरेस्टिंग टेक न्यूज आपके लिए लेके आऊँ तो आपको जल्दी से नोटिफिकेशन मिले। तो दोस्तों देर किस बात की, चलिए चलते हैं। तो ये samsung कंपनी जिसने अपने M series में जो फर्स्ट स्मार्टफोन लॉन्च किया है वो है M10, जो है एंट्री लेवल कैटेगरी में आता है। जो है Samsung Galaxy M10 है, जो india में अभी तक 2 वेरिएंट में अवेलेबल है, जिसमें आपको 2GB RAM, 16GB ROM और 3GB RAM, 32GB ROM ऐसे 2 वेरिएंट में आपको ये स्मार्टफोन अवेलेबल है। अब बात करते हैं इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले के बारे में। तो ये samsung कंपनी जिसमें आपको हमेशा की तरह एक बढ़िया बिल्ड क्वालिटी देखने को मिलती है और साथ ही जो डिस्प्ले मिलता है वो आपको ब्राइट देखने को मिलता है, जो बढ़िया क्वालिटी का है। तो इस डिस्प्ले में आपको जो इन्फिनिटी we display देखने को मिलता है और साथ ही 6.2 इंच का आपको HD+ का डिस्प्ले आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलता है। अब बात करते हैं इस स्मार्टफोन के कैमरा की। तो इस स्मार्टफोन में आपको 13 + 2 मेगापिक्सल का आपको Rear Camera देखने को मिलता है और ये 30 मेगापिक्सल का कैमरा आपको 1.9 एपर्चर रेशियो के साथ देखने को मिलता है और साथ ही जो 5 मेगापिक्सल का कैमरा है वो आपको 2.2 एपर्चर रेशियो के साथ देखने को मिलता है। और साथ ही इसमें आपको फ्रंट कैमरा मिलता है वो आपको 5 मेगापिक्सल का मिलता है, जो आपको 2.0 एपर्चर रेशियो के साथ आपको देखने को मिलता है। जो ये एपर्चर रेशियो होता है, जब आप कुछ नाइट पिक्चर लेते हैं तब ये एपर्चर रेशियो उस पिक्चर को ग्रेट क्वालिटी के साथ आपको दिखाता है, इसलिए ये एपर्चर रेशियो काम करता है। अब बात करते हैं इस स्मार्टफोन की Processor की। तो इसमें आपको exynos 7870 का Processor देखने को मिलता है, जो 1.6 गीगाहर्ट्ज पर काम करता है। और ये Processor है जो samsung का exynos 7870 है वो लगभग आपको 1.5 साल पुराना देखने को मिलता है। और साथ ही दोस्तों ये एंट्री लेवल का स्मार्टफोन है, इसलिए इसमें आपको कुछ फिंगरप्रिंट देखने को नहीं मिलता, लेकिन आपको 3.5 mm का हाफ जैक आपको देखने को मिलता है और जो सेंसर होते हैं वो आपको लगभग इसमें बहुत सारे सेंसर देखने को मिलते हैं। तो इस स्मार्टफोन में आपको जो OS मिलता है वो एंड्रॉइड ओरियो के साथ इस स्मार्टफोन में आउट ऑफ the box मिलता है। तो दोस्तों ये थे कुछ इसकी प्राइस और इसकी स्पेसिफिकेशन। तो ये स्मार्टफोन इस प्राइस में लगभग आपको 7990 के इस प्राइस में और आपको 3GB variant आपको 8990 इस कुछ इंटर लेवल कैटेगरी में आता है। तो मेरे हिसाब से ये स्मार्टफोन थोड़ा सा महंगा होता है, लेकिन जो samsung की बिल्ड क्वालिटी और जो samsung के कुछ ऐसे फैंस होते हैं जिनके लिए ये स्मार्टफोन इस प्राइस में बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हो गए तो इस चैनल को आप जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।